Hello everyone, welcome to pk self study. मैं pawan_kaushik आप सभी का अपने YouTube channel pk self study पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम करेंगे 10 जुलाई के करंट अफेयर। और दोस्तों ये वीडियो आपके हर एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है और बिल्कुल हम फुल डिटेल के अंदर इस वीडियो को करेंगे ताकि एग्जामिनर किसी भी एंगल से हमसे क्वेश्चन पूछ ले, हमारा यहाँ से किसी प्रकार का कोई भी नंबर ना कटे। और दोस्तों यदि आपको इसकी फुल डिटेल में PDF फाइल चाहिए तो PDF फाइल भी आपको मिलेगी, वो मिलेगी आपको हमारे Telegram Channel पर, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए अब हम करेंगे करंट अफेयर, लेकिन उससे पहले हर बार की तरह हम क्विज करेंगे। जो बच्चे आज पहली बार जुड़े हैं मैं उनको बता दूं, हम हर रोज़ करंट अफेयर पढ़ने से पहले क्विज करते हैं। क्विज के अंदर वो क्वेश्चन होते हैं जो कि आपके एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे, या उनमें से दो तीन क्वेश्चन वो होते हैं जो आपके पीछे एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। और दोस्तों अपने Telegram Channel पर रात नौ बजे, मतलब डेली आपको नाइट में नौ बजे आपकी क्विज होती है। क्विज के अंदर मैं वो क्वेश्चन करवाता हूँ जो कि किताब है घटना चक्कर, आपने पढ़ी भी होगी, तो वहाँ से मैं क्वेश्चन उठाता हूँ। तो वो आप क्विज जरूर कर लीजिए। क्विज करने से आपको अपने लेवल का पता चलेगा। तो रात को डेली नौ बजे क्विज होती है Telegram Channel पर, तो उसको, उस क्विज को आप ज्वाइन जरूर कर लीजिए। ओके, तो ये क्विज है, ये भी दोस्तों हम डेली करंट अफेयर वाली क्लास में भी हम क्विज करते हैं। तो क्विज कौन कौन के अंदर कौन कौन से क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है, गुब्बारे में, बैलून के अंदर कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? गुब्बारे में कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? दो नदी हैं भागीरथी और अलकनंदा, इन दोनों नदियों का मिलन स्थल कहाँ पर है? दोनों नदियाँ कहाँ पर मिलती हैं? भागीरथी और अलकनंदा। मुरुगप्पा गोल्ड कप किस खेल से संबंधित है? Murugappa gold cup. Chapnala झील, एक झील आपने सुनी होगी चपनाला, तो किस राज्य के अंदर है चपनाला लेक, चपनाला झील? इंडिया ऑफ my dream पुस्तक के लेखक कौन है, राइटर कौन है? इंडिया ऑफ my dream. तो ये दोस्तों आपके सामने आज एक क्वेश्चन, यदि आपको इनके आंसर पता है तो आप कमेंट कर दीजिए, नहीं पता तो कोई बात नहीं, धीरे बना कर रखें। वीडियो के लास्ट में इन सब क्वेश्चन का आंसर मैं आपको बताऊंगा। और जो भी बच्चा इन क्वेश्चन के आंसर कमेंट करके मुझे बताएगा, मैं कल की वीडियो में उसका नाम लूँगा। ओके, तो कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए अब हम करते हैं आज की करंट अफेयर। फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह का निधन हो गया? तो किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं वीरभद्र सिंह, जिनका भी हाल ही में निधन हो गया? तो ये रहे हैं हिमाचल प्रदेश के। हिमाचल प्रदेश के छः बार मुख्यमंत्री रहे हैं, तो अभी हाल ही में इनका निधन हो गया। ओके, तो हिमाचल प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री थे ये।
अच्छा, प्रेजेंट टाइम में कौन है? तो प्रेजेंट टाइम में है जयराम ठाकुर। खैर यहाँ पर मैंने लिख दी है। तो मुख्यमंत्री हैं हिमाचल प्रदेश के, यहाँ पर आप देख पा रहे होगे यहाँ हिमाचल प्रदेश जयराम ठाकुर जो कि बीजेपी पार्टी से हैं। राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर यहाँ के नए राज्यपाल बने हैं, गवर्नर बने हैं राजेंद्र विश्वनाथ। और दो दो राजधानी यहाँ की शिमला और धर्मशाला। क्या दोस्तों आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो कि जो शिमला और धर्मशाला है इनमें से विंटर कैपिटल कौन सी है और समर कैपिटल यानी समर राजधानी कौन सी है, मुझे आप कमेंट करके बताइए। लोकसभा की सीट दोस्तों यहाँ पर चार हैं, तीन यहाँ पर राज्यसभा की सीट हैं और अड़सठ यहाँ पर विधानसभा की सीट हैं, याद रखिएगा। अच्छा, ये मैं आपसे पूछूं कि हरियाणा के प्रेजेंट टाइम मुख्यमंत्री कौन है भाई? तो हरियाणा के हैं मनोहर लाल खट्टर, पता होगा आपको। और मध्य प्रदेश के हैं शिवराज सिंह चौहान, ओके। उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ और हिमाचल प्रदेश के हैं, मैंने बता दिया आपको, जयराम ठाकुर, ओके। तो ये सब आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़े दोस्तों। वीडियो दोस्तों आपको पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दे और आज पहली बार इस चैनल पर जुड़, से जुड़े हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने श्यामा प्रसाद मुखर्जी को उनकी जयंती पर श्रद्धांजलि श्रद्धांजलि दी, तो इन्होंने किस वर्ष में जनसंघ की स्थापना करी थी? तो सबसे पहले दोस्तों आप एक पॉइंट यहाँ पर याद रखिए, जो श्यामा प्रसाद थे इन्होंने ना जो पार्टी है बीजेपी, भारतीय जनता पार्टी, तो इसके संस्थापक माना जाता है, स्थापना संस्थापक माना जाता है बीजेपी का श्यामा प्रसाद को, क्योंकि 1950 के अंदर, नहीं 1950 नहीं दोस्तों, उन्नीस सौ इक्यावन के अंदर जो श्यामा प्रसाद जो हैं इन्होंने जनसंघ की स्थापना की थी, जनसंघ की। बाद में 1980 के अंदर बीजेपी में इसको कन्वर्ट कर दिया गया, मतलब बीजेपी पार्टी बन गई जनसंघ। ओके, तो आपको याद रखना है बीजेपी के फाउंडर कहा जाता है श्यामा प्रसाद मुखर्जी को। ओके, और इनके नाम पर कई और स्थानों का, जगह का नाम बदल दिया गया है। जैसे एक अपनी सबसे पुरानी बंदरगाह है कोलकाता बंदरगाह, कोल कोलकाता पोर्ट, कोलकाता बंदरगाह, ये सबसे भारत की सबसे पुरानी बंदरगाह, सबसे पुराना पोर्ट है ये, इसकी स्थापना इसको बनाया गया था 1870 के अंदर, तो इसका नाम भी अब श्यामा प्रसाद मुखर्जी बंदरगाह कर दिया गया है। ओके, और एक अपनी सुरंग है जम्मू कश्मीर राज्य के जम्मू कश्मीर के अंदर चेनानी नसरी सुरंग, सुना आपने, चेनानी नसरी सुरंग, ठीक है, टनल है ये, इसका नाम भी श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर कर दिया गया है। ओके, तो आप याद रखिएगा। तो श्यामा प्रसाद मुखर्जी की अभी हाल ही में जयंती मनाई गई। अच्छा, जन्म कब हुआ इसका भाई, श्यामा प्रसाद मुखर्जी का जन्म कब हुआ? तो जन्म हुआ छः जुलाई, छः जुलाई 1901 के अंदर। ओके, तो 6 जुलाई को इनकी जो है श्रद्धांजलि दी, ठीक है, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने, और इनकी मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ तिरपन के अंदर। ठीक है, तो याद रखिएगा जनसंघ की स्थापना पूछी है तो जनसंघ की स्थापना इन्होंने की उन्नीस सौ इक्यावन के अंदर। बाद में बा, बाद में जनसंघ को ही बीजेपी के अंदर कन्वर्ट कर दिया गया, मतलब बीजेपी के फाउंडर कहा जाता है, कहा जाता है श्यामा प्रसाद मुखर्जी को। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, द इंडिया वे पुस्तक हाल ही में लिखी गई है, तो इसके राइटर कौन है? द इंडिया वे. तो इंडिया वे के पुस्तक के जो पुस्तक है, बुक है, इसके राइटर हैं जयशंकर। और ये कौन है हमारे भाई? ये हमारे विदेश मंत्री, विदेश मंत्री एस जयशंकर के द्वारा इस पुस्तक को लिखा गया है। और पुस्तक की दोस्तों बुक्स की यदि बात आई है तो दो तीन बुक्स मैं आपको जरूर बताऊंगा क्योंकि एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। तो एक तो है, मैंने पीछे आपको करवाया था Nathuram Godse the true story of the true story of Gandhi, बताई थी मैंने आपको ये Nathuram Godse the true story of Gandhi assassins, इस पुस्तक के लेखक हैं धवल कुलकर्णी, धवल कुलकर्णी। ओके, एक तो आप याद रखिए, एक पुस्तक है, बोल देता हूँ आपको, लिखने में दिक्कत हो रही थोड़ी, तो police makers tunnel from New Delhi to Washington DC, इसके लेखक हैं कौशिक बसु, कौशिक बसु। और एक पुस्तक और आप याद रख लीजिए, the light of Asia, the light of Asia, इसके लेखक हैं जयराम रमेश, जयराम रमेश। फिलहाल मेरे को इतनी याद आ रही है, एक तो द लाइट ऑफ एशिया, एक है Nathuram Godse the true story of Gandhi, और एक है police maker tunnel from New Delhi to Washington DC. ठीक है, तो ये सब पुस्तकें आपको इनके लेखक जो होते हैं दोस्तों याद रखने हैं। वैसे दोस्तों जो महीने का जो एंड होगा ना, मैं आपके लिए बहुत सारी वीडियो लेकर आऊँगा, वहाँ पर मैं आपको इन सब टॉपिक पर वीडियोज करवाऊंगा। ओके, जैसे बुक्स एंड ऑथर्स हो गया, ओबिचुरी हो गई हमारी, डेज हो गए। तो याद रखिएगा वीडियो के लास्ट में दोस्तों हम क्विज भी करेंगे, क्विज को करना आप बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, चार जुलाई को पिंगली वेंकैया की पुण्यतिथि मनाई गई, तो इन, इन्होंने इनमें से किसको डिजाइन किया था? तो आपको पता होगा जो पिंगली वेंकैया हैं, इन्होंने अपना जो राष्ट्रीय ध्वज है इसका इसको डिजाइन किया था। ओके, याद रखिएगा राष्ट्रीय ध्वज को डिजाइन किया था। चार जुलाई को इनकी पुण्यतिथि मनाई गई, क्योंकि चार जुलाई उन्नीस सौ तिरसठ को, चार जुलाई 1963 को इनकी मृत्यु हुई थी और जन्म हुआ था इनका दो अगस्त अठारह सौ छिहत्तर को। ओके, और इनका जन्म कहाँ हुआ था? तो जन्म हुआ था मछलीपट्टनम। मछलीपट्टनम कहाँ पर? आंध्र प्रदेश राज्य के अंदर। ओके, तो याद रखिएगा पिंगली वेंकैया को इन सदा इनको पुण्यतिथि मनाई गई इनकी चार जुलाई को, इनको इन्होंने डिजाइन किया था राष्ट्रीय ध्वज को। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में हरियाणा के नए राज्यपाल कौन बने हैं? तो आपको पता होगा अभी अभी आठ राज्यों के नए राज्यपाल बने हैं, तो हरियाणा के राज्यपाल बने हैं बंडारू दत्तात्रेय। बंडारू दत्तात्रेय, यहाँ पर आप इनका फोटो देख पा रहे होगे, ये है बंडारू दत्तात्रेय जो कि हरियाणा के नए राज्यपाल बने हैं। और हरियाणा की दोस्तों बात आई तो मैंने आपको बता दिया मुख्यमंत्री यहाँ पर कौन है, मनोहर लाल खट्टर यहाँ पर मुख्यमंत्री हैं। दस यहाँ पर लोकसभा की सीट है, पाँच यहाँ पर राज्यसभा की सीट है, नब्बे यहाँ पर विधानसभा की सीट है। चंडीगढ़ यहाँ की कैपिटल है।
ओके, और दोस्तों जो आठ राज्यों के नए राज्यपाल बने हैं वो मैंने यहाँ पर टाइप कर दिए हैं। जैसे कि हिमाचल प्रदेश राज्य के जो नए राज्यपाल बने हैं वो उनका नाम है राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर। मध्य प्रदेश के बने हैं मंगू भाई पटेल, मिजोरम के हरिबाबू, हरियाणा के बंडारू दत्तात्रेय, त्रिपुरा के सत्यदेव नारायण आर्य, झारखंड के रमेश बैस, कर्नाटक के थावरचंद गहलोत और गोवा के पी एस श्रीधरन पिल्लई। याद नहीं हो रहे तो कोई बात नहीं, बहुत बार मैं आपको रिपीट करूंगा, ठीक है, बार बार हम रिपीट करेंगे, याद करेंगे तो ये सब जानकारी आपको याद हो जाएगी, बहुत छोटी बात है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, कर्नाटक का पहला खनन स्कूल किस जिले में बनाया जाएगा? तो कर्नाटक का पहला जो माइनिंग स्कूल है वो बनाया जाएगा, अपने आपको मैंने पहले बताया था कि एक जिला है बल्लारी, ठीक है, बल्लारी के अंदर भारत, कर्नाटक का, सॉरी भारत का नहीं, कर्नाटक का पहला माइनिंग स्कूल बनाया जाएगा। कर्नाटक जो का जिला है बल्लारी, इसके अंदर, और बल्लारी से अलग होकर विजयनगर जिला बना है। बल्लारी जो डिस्ट्रिक्ट है, बल्लारी जो जिला है, इससे अलग होकर बना है विजयनगर। और यहाँ इकतीस जिले हैं कर्नाटक राज्य के अंदर, इकतीसवां जिला है विजयनगर। और दोस्तों यहाँ पर मैंने कर्नाटक राज्य की करंट अफेयर टाइप कर दी है, तो एक बार आप उनको पढ़ लीजिए। जैसे कि आर्थिक संपदा योजना इन्होंने शुरू करी है, आर्थिक संपदा योजना, जनसेवक योजना, अन्न भाग्य योजना, शादी भाग्य योजना, श्री क्षीर भाग्य योजना, सेवा सिंधु योजना। जिस भी योजना के साथ आपको भाग्य लिखा दिख जाए, समझ लेना कि वो कर्नाटक राज्य की योजना है। आपका एक नंबर पक्का हो जाएगा। यदि आपको याद नहीं आ रहा है तो कर्नाटक को टिक कर दीजिए, सौ में से नाइन्टी नाइन परसेंट, निन्यानवे परसेंट आपका नंबर पक्का हो जाएगा। कृषि संजीवनी नाम से इन्होंने किसानों के लिए गाड़ियाँ भी चलाई हैं। और कर्नाटक में अब मैंने बताया दिया आपको इकतीस जिले हो गए हैं, इकतीसवां जिला बल्लारी से अलग होकर विजयनगर बना है। नवाचार सूचकांक में इनोवेशन इंडेक्स में कर्नाटक राज्य प्रथम स्थान पर रहा है। और एशियन डेवलपमेंट बैंक एडीबी के द्वारा कर्नाटक राज्य को दो लोन दिए गए हैं, एक तो 500 मिलियन डॉलर का और दूसरा 100 मिलियन डॉलर का। और बेंगलुरु जो है, यहाँ की जो कैपिटल है बेंगलुरु में देश का पहला केंद्रीकृत एसी रेलवे स्टेशन भी बना है। और केम्पेगौड़ा जो यहाँ पर एयरपोर्ट है वो भारत का पहला सौर ऊर्जा से संचालित एयरपोर्ट बना है। ओके, तो याद रखिएगा। और भारत की पहली कोस्ट गार्ड एकेडमी भी यहीं बनी है कर्नाटक राज्य के अंदर। कर्नाटक के अंदर जो मंगलोर है वहाँ पर भारत की पहली कोस्ट गार्ड एकेडमी भी बनी है। तो दोस्तों इतनी जानकारी आपको कर्नाटक राज्य के बारे में याद रखनी है। ओके, चलिए आगे बढ़ते दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, किस संगठन ने क्वालिटी कंट्रोल के लिए open network for digital commerce एक परियोजना शुरू करी है? किस संगठन की यहाँ पर बात कर रहा हूँ तो ये है डीपीआईआईटी। डीपीआईआईटी ने जो open network for digital commerce है ये परियोजना स्टार्ट करी है क्वालिटी कंट्रोल को लेकर। ओके, तो डीपीआईआईटी।
ये खैर ये संगठन आपने पहली बार सुना होगा क्योंकि मैंने पहले कभी एक आधी बार, एक ही बार जिक्र किया, खैर यहाँ तक मेरे को याद है। तो DPIIT की फुल फॉर्म क्या है भाई? Department for promotion of industrial and internal trade, ठीक है। और जो ये DPIIT है और ये हमारा ना जो वाणिज्य मंत्रालय है ना उसके अधीन काम करता है, जो वाणिज्य मंत्रालय हमारा उसके अधीन काम करता है। तो याद रखिएगा DPIIT ने अपनी एक परियोजना स्टार्ट करी है, open network for digital commerce, ठीक है। और DPIIT पीछे न्यूज में भी था क्योंकि इन्होंने उद्योग मंथन भी किया है, उद्योग मंथन भी किया है और स्टार्टअप इंडिया इंटरनेशनल समिट, समिट भी इन्होंने शुरू किया है। Startup India international summit, summit भी इन्होंने प्रारंभ किया था, याद रखिएगा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, 2020 टोक्यो ओलंपिक के उद्घाटन समारोह के लिए भारत के ध्वजारोहण के लिए किसे नियुक्त किया गया है? 2020 में, खैर क्योंकि 2021 के अंदर होगा, इसी साल होगा, पिछले साल होना था लेकिन अभी इसी साल होगा टोक्यो ओलंपिक। तो भाई इसका ध्वजारोहण कौन करेगा? हमारे जो भारत के दो नियुक्त किए गए हैं, एक तो मनप्रीत सिंह, दो खिलाड़ी हैं, मनप्रीत सिंह जो कि हमारा जो हॉकी जो टीम है उसके कप्तान है मनप्रीत सिंह, और एक मैरी कॉम। तो ऑप्शन यहाँ पर डी आपका सही हो जाएगा। दोनों को ध्वजारोहण के लिए नियुक्त किया गया है, मैरी कॉम को और मनप्रीत सिंह को। ओके, जो अपनी मैरी कॉम है ये बॉक्सिंग चैंपियन है और जो मनप्रीत सिंह है ये हॉकी टीम के कप्तान है। और पीछे मैंने आपको बताया था जो हमारे आ, कौन सा गेम था भाई, ये पैरा ओलंपिक, पैरा ओलंपिक गेम था, उसका जो ध्वजारोहण करेगा वो करेगा मरियप्पन थंगवेलु, मरियप्पन थंगवेलु। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सिल्वर फिलिग्री एक चांदी की तराकशी होती है के लिए भौगोलिक संकेत जीआई टैग की मांग की गई है, ये किस राज्य की है? चांदी तराकशी, देखो ये पता क्या होती है, मैंने इसके बारे में पढ़ा, जैसे कि एक कह लीजिए हम किसी के ऊपर लेप लगाते हैं, किसी भी चीज़ के ऊपर हम लेप लगा दिया हमने, जैसे कि हमारे कोई बर्तन हो गए, ठीक है, कोई हमारे जैसे कि बर्तन हो गए, चांदी के बर्तन, चांदी का लेप लगाते हैं हम इसके, ठीक है, हैंडीक्राफ्ट हो गया, या धातु के ऊपर कोई धातु हमने उसके ऊपर चांदी का लेप लगा दिया, फर्नीचर के ऊपर लेप लगा दिया, तो बहुत ही मशहूर है यह ओडिशा की, ओडिशा की सिल्वर फिलग्री जिसको हम बोलते हैं चांदी तराकसी, ठीक है। तो ये इसका एक लेप लगाया जाता है और एक मशहूर है कटक, जो उड़ीसा के अंदर कटक है ना, वहाँ पर इसको इस, उसके लिए मशहूर है, कटक इसके लिए मशहूर है। खैर दो जगह इसका जो है अच्छा काम होता है, एक तो तेलंगाना राज्य के अंदर और ओडिशा के अंदर। भारत के दो ही राज्य हैं जहाँ पर अच्छा काम होता है इसका, और चांदी, चांदी की जो तराकशी है ओडिशा के अंदर और तेलंगाना राज्य के अंदर। ओके, तो ये ओडिशा की मांग की गई है कि वो इसको जो है जीआई टैग प्रदान किया जाए ओडिशा राज्य के अंदर, ठीक है। और ओडिशा की दोस्तों बात आई है तो ओडिशा के बारे में दो तीन बातें आप याद रख लीजिए।
जैसे एक तो ओडिशा की राजधानी क्या है भाई? भुवनेश्वर यहाँ की कैपिटल है। गणेशी लाल, गणेशी लाल जो यहाँ के कौन है भाई? राज्यपाल हैं, गवर्नर हैं। नवीन पटनायक यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। ओके, और 21 यहाँ पर लोकसभा की सीट हैं और राज्यसभा की सीट यहाँ पर 10 हैं, एक सौ सैंतालीस यहाँ पर विधानसभा की सीट हैं। ओके, और इनकी योजनाएं हैं गोपा बंधु संवादिका स्वास्थ्य बीमा योजना, जिसकी योजना के तहत यदि कोविड नाइन्टीन के कारण कोई भी पत्रकार है उसकी मृत्यु हो जाती है तो 15 लाख मिलेंगे, और वो कोविड नाइन्टीन से पीड़ित हो जाता है तो 2 लाख रुपए दिए जाएंगे। और यहाँ पर एक भीतरकनिका नेशनल पार्क भी है, काफ़ी एग्जाम के अंदर आता है भीतरकनिका नेशनल पार्क। और दो इन्होंने पोर्टल शुरू करिए हैं, ई पाठशाला और ई मूल्यांकन। दो पोर्टल इन्होंने शुरू करे हैं, ई पाठशाला और ई मूल्यांकन। और आशीर्वाद योजना भी इनकी योजना है, आशीर्वाद योजना। और गोपा बंधु संवादिका स्वास्थ्य बीमा योजना मैंने आपको बताई दी। और 2023 के अंदर दोस्तों यहाँ पर मेंस हॉकी वर्ल्ड कप भी होगा भुवनेश्वर और राउरकेला के अंदर, ठीक है, भुवनेश्वर और राउरकेला के अंदर 2023 में मेंस हॉकी वर्ल्ड कप भी होगा। और भारत का पहला थंडरस्टॉर्म रिसर्च सेंटर, ठीक है, रिसर्च बेड, टेस्ट बेड बोल दीजिए, जो कि बालासोर में खुला है। जो बिजली गिरती है ना तो उस पर रिसर्च करेंगे। तो भारत का पहला थंडरस्टॉर्म रिसर्च टेस्ट बेड भी भुवनेश्वर बा-, सॉरी बालासोर के अंदर खुला है। और भारत का पहला कोविड वॉरियर मेमोरियल भी, अ, उड़ीसा राज्य के अंदर ही खुला है, भारत का पहला कोविड वॉरियर मेमोरियल। ओके, तो ये सब जानकारी दोस्तों उड़ीसा राज्य के बारे में आपको याद रखनी है। चलिए अगला क्वेश्चन है, देश के नए शिक्षा मंत्री कौन बने हैं? तो देश के नए शिक्षा मंत्री बने हैं धर्मेंद्र प्रधान, धर्मेंद्र प्रधान। और जो हमारा नया मंत्रिमंडल आया है इसके बारे में भी मैं एक वीडियो लेकर आऊँगा। चलिए एवं करें दोस्तों क्विज, गुब्बारे में कौन सी गैस भरी जाती है? तो हीलियम, हीलियम गैस भरी जाती है। भागीरथी और अलकनंदा दोनों का मिलन स्थल है देवप्रयाग के अंदर, देवप्रयाग के अंदर। मुरुगप्पा गोल्ड कप जो है दोस्तों ये हॉकी से संबंधित है, हॉकी जो खेल है इससे संबंधित है। चिपनाला झील आपको मिलेगी असम राज्य के अंदर। और इंडिया ऑफ माय ड्रीम इस पुस्तक के लेखक है महात्मा गांधी। तो यह दोस्तों आपके सामने क्विज के आंसर। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए यदि आपको पसंद आई हो तो। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching PK self study.